एमपी के 2023 विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने प्रचंड जीत हासिल की। पारेट की बम्पर जीत के बाद एमपी से कांग्रेस का सूपड़ा साफ हो गया। पार्टी को सिर्फ छियासठ सीट पर ही संतोष करना पड़ा, लेकिन चुनाव के नतीजों के बाद कांग्रेस ने हार की समीक्षा की और कांग्रेस के एक से एक धुरंधरों ने हार का ठीकरा ले देकर EVM मशीन पर फोड़ दिया। इसी कड़ी में एक बार फिर पूर्व सीएम Digvijay Singh ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को लेकर उठाए सवाल। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। पूर्व मुख्यमंत्री Digvijay Singh ने गुजरात से आए अतुल पटेल के साथ EVM को हैक कर दिखाया। बचते बचाते यह दावा भी कर दिया कि EVM हैकिंग से 30 से 40 प्रतिशत वोटों में हेरफेर हो सकता है। 24 जनवरी को दिग्गी राजा से मीडिया के सामने EVM को लेकर कहा कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी ने भी EVM पर अविश्वास जताया था। इसका इस्तेमाल 2003 से शुरू हुआ था। उसके बाद फिर अविश्वास सामने आने के बाद वीवीपैट लगाई गई। वीवीपैट बैलेट यूनिट के तार से कनेक्ट होती है। यह सेंट्रल इलेक्शन कमीशन के सर्वर से कनेक्ट होती है। पहले कलेक्टर तय करते थे कौन सी यूनिट कहां जाएगी, लेकिन अब इसे सेंट्रल सर्वर से कनेक्ट किया जाता है। उन्होंने EVM हैक करने का तरीका भी बताने की कोशिश की। इस दौरान राइट टू रिकॉल पार्टी के अध्यक्ष राहुल मेहता भी मौजूद थे। डमी EVM से वोटिंग करके भी दिखाई। एमबीएस Digvijay Singh ने एमपी के 2023 विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने प्रचंड जीत हासिल की। पारेट की बम्पर जीत के बाद एमपी से कांग्रेस का सूपड़ा साफ हो गया। पार्टी को सिर्फ छियासठ सीट पर ही संतोष करना पड़ा, लेकिन चुनाव के नतीजों के बाद कांग्रेस ने हार की समीक्षा की और कांग्रेस के एक से एक धुरंधरों ने हार का ठीकरा लेकर EVM मशीन पर फोड़ दिया। इसी कड़ी में एक बार फिर पूर्व सीएम Digvijay Singh ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को लेकर सवाल उठाए हैं। पूर्व मुख्यमंत्री Digvijay Singh ने गुजरात से आए अतुल पटेल के साथ EVM को हैक कर दिखाया। बचते बचाते यह दावा भी कर दिया कि EVM हैकिंग से 30 से 40 प्रतिशत वोटों में हेरफेर हो सकता है। 24 जनवरी को दिग्गी राजा ने मीडिया के सामने EVM को लेकर कहा कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी ने भी EVM पर अविश्वास जताया था। इसका इस्तेमाल 2003 में शुरू हुआ। उसके बाद फिर अविश्वास सामने आने के बाद वीवीपैट लगाई गई। वीवीपैट बैलेट यूनिट के तार से कनेक्ट होती है। यह सेंट्रल इलेक्शन कमीशन के सर्वर से कनेक्ट होती है। पहले कलेक्टर तय करते थे कौन सी यूनिट कहां जाएगी, लेकिन अब इसे सेंट्रल सर्वर से कनेक्ट किया गया है। उन्होंने EVM हैक करने का तरीका भी बताने की कोशिश की है। इस दौरान राइट टू रिकॉल पार्टी के अध्यक्ष राहुल मेहता भी मौजूद थे। उन्होंने डमी EVM से वोटिंग करके भी दिखाया।
मतदाता नहीं तय करेगा, सॉफ्टवेयर तय करेगा कौन की सरकार बनेगी और सॉफ्टवेयर डालने वाला तय करेगा, सॉफ्टवेयर बनाने वाला तय करेगा कि सरकार किसकी बनेगी। क्या 140 करोड़ के देश में जहां 90 करोड़ से ज्यादा मतदाता हैं, उनका भाग्य हम उन चंद लोगों के हाथ में सौंप दें? लेकिन नरेंद्र मोदी जी कर्नाटक में खुलेआम भाषण में कहें कि बोलो बजरंगबली की जय और दबाओ कमल का बटन, उनको नोटिस नहीं देगी चुनाव आयोग। क्यों नहीं देगी? क्योंकि वो निष्पक्ष नहीं है। मेरा आरोप है, दबाव में है, डरे हुए हैं।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.